नालंदा पुलिस ने एक फर्जी आईपीएस अधिकारी को कागजी मोहल्ला से गिरफ्तार किया है, जिसका नाम सुजीत कुमार बताया जा रहा है, जो भोले भाले लोगों को नौकरी का झांसा देकर उनसे लाखों रुपए की ठगी कर लिया करता था। इस मामले में सदर डीएसपी डॉक्टर शिबली नोमानी ने बताया कि थाने में एक महिला ने इस संबंध में आवेदन दिया था, जिसके बाद छानबीन की गई तो चौंकाने वाला दृश्य देखने को मिला। छापेमारी में आरोपी के घर पुलिस की वर्दी बरामद की गई है। फिलहाल ठगी के शिकार हुए लोगों का बयान इकट्ठा किया जा रहा है।
सर्च किया गया तो जैसा आप लोग देख रहे हैं, वो अपने को फर्जी आईपीएस बताकर लोगों से लाखों रुपये की ठगी की गई थी। जैसा आप देख रहे हैं, वर्दी, जो प्लास्टिक के जो पिस्टल हैं, कैप हैं और अन्य जो यूनिफॉर्म के जो सामान हैं, उसकी बरामदगी उनके।
जमुई जिले में धड़ल्ले से सरकारी अनाज की खरीद बिक्री के कारोबार का मामला सामने आया है। वहीं इस मामले पर एसडीओ प्रतिभा रानी डीलरों के यहां छापेमारी कर सख्ती से कार्रवाई भी कर रही हैं। आपको बता दें कि बीते दिनों चकाई के चार डीलरों का लाइसेंस भी एसडीएम ने रद्द कर दिया। वहीं शनिवार को एसडीओ प्रतिभा रानी ने झाझा के कई डीलर के यहां छापेमारी की। इस दौरान भारी मात्रा में अनाज का बोरा पाया गया। बता दें कि लगभग एक सौ इकहत्तर बोरा सरकारी अनाज झाझा के बुढ़वा के टाटा ईट भट्टा से जब्त किया गया है। वहीं एसडीएम प्रतिभा रानी के निर्देश पर ईट भट्टा मालिक राम कुमार बर्णवाल पर प्राथमिकी दर्ज की गई है। पूर्णिया सदर थाना क्षेत्र के अब्दुल्ला नगर में घटित शिव कुमार दास हत्याकांड में पुलिस ने चार अपराधियों को हथियार के साथ गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि मृतक के परिजनों के पूर्णिया एसपी को आवेदन देने के बाद यह कार्रवाई की गई। परिजनों के मुताबिक चार अपराधियों की हुई गिरफ्तारी के बाद भी मुख्य अपराधी पुलिस की गिरफ्त से बाहर है। परिजनों के मुताबिक मुख्य आरोपी लगातार मृतक की पत्नी को बदनाम कर रहा है, जिसके बाद उन्होंने पुलिस से जल्द से जल्द मुख्य आरोपी को गिरफ्तार करने की मांग की है। बता दें कि बीते सात मार्च को खुश्कीबाग में बक्सा का दुकान चलाने वाले शिव कुमार दास की बदमाशों ने गला रेत कर हत्या कर दी थी। सहरसा जिले के नवहट्टा थाना क्षेत्र में टेंपो चालकों से अवैध वसूली का मामला सामने आया है। वसूली के खिलाफ आक्रोशित टेंपो चालकों ने प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी की और कहा कि लगभग छह महीने से इस तरह का धंधा सड़कों पर चल रहा है। पैसे देने से इनकार करने पर ललन यादव द्वारा मारपीट की घटना को भी अंजाम दिया जाता है। इसे लेकर कई बार थाने में आवेदन दिया गया, साथ ही कई वरीय पदाधिकारियों को इस मामले से अवगत भी कराया गया। बावजूद इसके अब तक कोई कार्रवाई नहीं की गई।